ऑलराइट गाइज, अपने पिछले वीडियो में मैंने बताया था आप लोगों को कि ये हैशिंग क्या चीज़ होती है और क्यों हैशिंग यूज़ करते हैं हम लोग। अब हम लोग यहाँ पर इम्प्लीमेंट करेंगे उसी हैशिंग को PHP के अंदर। हम लोग देखेंगे कि हमने जो लॉगिन सिस्टम ये बनाया है उस लॉगिन सिस्टम को किस तरह से हम लोग एक सिक्योर लॉगिन सिस्टम बना सकते हैं। तो अगर आप लोगों को स्क्रिप्ट दिखाऊं तो ये साइन अप है, ये लॉगिन है, एक बहुत ही क्विक डेमो, एक जीजी के नाम से अकाउंट बनाता हूँ और जीजी के नाम से जब लॉगिन में जाके लॉगिन करूँगा तो ये मुझे बताएगा कि भाई वेलकम जी, आपका स्वागत है। और यहाँ पर सिंपल सा एक लॉगिन सिस्टम है जो कि यूज़र नेम पासवर्ड को डायरेक्टली डेटाबेस में स्टोर कर देता है। लेकिन ये एक सिक्योर लॉगिन सिस्टम नहीं है, क्योंकि अगर मेरा डेटाबेस चोरी हो गया, ये टेबल चुरा ली किसी ने, तब क्या होगा? तो एक अच्छा तरीका ये होगा कि जब मैं अपने यूज़र्स को साइन अप करवा रहा हूँ तब मैं पासवर्ड स्टोर ना करा के यहाँ पर पासवर्ड हैश स्टोर कराऊँ। यानी कि जब मैं कह रहा हूँ कि अगर पासवर्ड बराबर हो जाता है सी पासवर्ड के, तो आप क्या करो, एक हैश जनरेट करो। तो मैं कहूँगा कि भाई इस पासवर्ड का हैश बना लो। और पासवर्ड का हैश कैसे बनता है? पासवर्ड हैश फंक्शन से। तो आप देखो यहाँ पर पासवर्ड हैश और उसके बाद मैं यहाँ पर जो पासवर्ड है वो डाल दूंगा और यहाँ पर डॉलर भी लगा लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने पासवर्ड हैश जो है ये लिखकर इसके अंदर पासवर्ड दे दिया। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं हैश को स्टोर करूँगा। तो मैं ये कहूँगा कि भाई देखो ऐसा है, जब कोई साइन अप करे तो उसका पासवर्ड स्टोर ना करके उसके हैश को स्टोर करो। अब यहाँ पर जो ये पासवर्ड हैश होता है, इस फंक्शन के बारे में थोड़ा सा और देखते हैं PHP के मैनुअल में चलकर, क्योंकि वही हमको बताएगा कि क्या चीज़ इसमें क्यों है, कैसे है, क्या रिटर्न करता है, कब रिटर्न करता है, क्यों रिटर्न करता है, ये सब का सब यहाँ पर देखो इन्होंने बताया हुआ है। तो इसको आप एल्गोरिदम भी पास कर सकते हो कि भाई वो कौन सा मैकेनिज्म है जिससे ये वन वे हैशिंग करता है एक गिवन पासवर्ड की। तो ये देखो ये बता रहा है कि भाई अगर आपने पासवर्ड हैश इस तरह से यूज़ किया तो ये आप लोगों को यहाँ पर इस तरह से above example will output something similar to ये, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ और beware that default may change over time, so you would want to prepare by allowing your storage to expand past 60 characters. तो ये कहना है 255 कैरेक्टर्स तक आप लोग जो है ले लो इस चीज़ को। तो मैं क्या करूँगा कि ये जो पासवर्ड डिफ़ॉल्ट है इसको मैं यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ। और देखो इन्होंने और भी एग्जाम्पल दिए हुए हैं। तो दूसरा इसका जो आर्ग्यूमेंट है वो है पासवर्ड का जो एल्गोरिदम वो है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, उसको कर दूँगा पासवर्ड डिफ़ॉल्ट। तो मैं एक बहुत ही सिंपल सा लॉगिन सिस्टम यहाँ पर इम्प्लीमेंट करके दिखाना चाहता हूँ। तो मैंने यहाँ पर इसका जो दूसरा मेथड है वो पासवर्ड डिफ़ॉल्ट कर दिया। अब ज़रा ये देखता हूँ कि मेरा जो डेटाबेस है उसमें ये कह रहा है कि यार 255 कैरेक्टर्स तक की स्टोरेज जो है रखो। तो मैं कहता हूँ भाई चलो ठीक है, आप कह रहे हो तो मैं चेंज करता हूँ अपने इसको और मैं 255 की जो स्टोरेज लिमिट है उसमें एक्सपेंड हो जाता हूँ, ठीक है। तो मेरा जो पासवर्ड है वो अब 255 कैरेक्टर का होगा। एक नया अकाउंट बनाता हूँ और वो नया अकाउंट मैं बनाऊँगा सिक्योर के नाम से। तो मैं इस अकाउंट को लॉग आउट करूँगा और एक साइन अप करूँगा नए अकाउंट से जिसका नाम सिक्योर रखूँगा और पासवर्ड मैं वन रखूँगा। तो पासवर्ड मुझे याद दिला देना, मैं भूल जाऊँ तो वन है पासवर्ड। साइन अप किया मैंने और ये कह रहा है बन चुका है आपका अकाउंट, देखते हैं अकाउंट बना है कि नहीं। और इस बार देखो यहाँ पर पासवर्ड की जगह पर एक स्ट्रिंग है बड़ी अजीब सी, शायद आप लोग बोलोगे यार ये क्या है, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर पासवर्ड मैंने वन रखा था, आई रिपीट। लॉगिन में अगर मैं अभी ये सिक्योर डालूँ और उसके बाद वन डालूँ तो ये डेफिनेटली मना ही करेगा, बोलेगा इनवैलिड क्रेडेंशियल्स, क्योंकि अभी एट दिस पॉइंट अगर मैं अपनी लॉगिन स्क्रिप्ट की बात करूं तो वो क्या करता है, वो पासवर्ड जो इनपुट किया गया है उसको डेटाबेस से फेच करके मिला लेता है। लेकिन मैं ये काम करने के लिए password_verify का यूज़ करूँगा। तो मैं कहूँगा कि जो password_verify है, और मैं यहाँ पर PHP मैनुअल लिखता हूँ क्योंकि मैं PHP मैनुअल का जो password_verify फंक्शन है वो यूज़ करना चाहता हूँ। तो इसमें क्या है कि आपको पासवर्ड डालना है और हैश डालना है और ये एक बूलियन रिटर्न करेगा। अगर पासवर्ड मैच होता है तो ट्रू रिटर्न करेगा, वरना फॉल्स रिटर्न करेगा। अब एक चीज़ कंफ्यूज मत होना इस चीज़ से, ये स्ट्रिंग मैचिंग नहीं कर रहा है। ऐसा नहीं है कि मैंने सिक्योर लिखा तो सिक्योर को इस चीज़ से मिलाएगा, ये सिक्योर का हैश बनाएगा पहले, उसके बाद इससे मिलाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ जो है आप लोगों को बहुत ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो password_verify इस तरह से मैं कर सकता हूँ। अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि मैं आ जाऊँगा यहाँ पर और मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि पहले मैं कह रहा था कि अगर मेरा user name, sorry user name आता है डेटाबेस के अंदर और पासवर्ड मेरा मैच करता है यूज़र नेम के करस्पॉन्डिंग जो डेटाबेस रखा हुआ है पासवर्ड वो, तो पहले मैं क्या करता था, मैं कहता था कि भाई देखो ऐसा है कि अगर मेरा यूज़र नेम डेटाबेस के अंदर है और पासवर्ड जो उस यूज़र नेम के बगल में रखा हुआ है वो मैच होता है इनपुट पासवर्ड से, तब मैं कहूँगा कि भाई ठीक है, तब क्रेडेंशियल्स आपने सही डाले और आपको welcome dot P H P में डाल दिया जाए। तो लॉगिन को मैं ट्रू तब करता था जब मेरा पासवर्ड मैच होता था। तो देखो मैं पहले क्या कर रहा था, मैं कह रहा था select star from users where user name is equal to ये एंड पासवर्ड इज इक्वल टू ये, ठीक है। लेकिन इस बार मैं ये नहीं करूँगा, मैं कहूँगा select star from users where user name is equal to this, ठीक है, और and password is equal to मैं हटा दूंगा यहाँ से। तो मैं इसको कमेंट आउट करूँगा और मैं कहूँगा कि भाई देखो ऐसा है कि सिर्फ मुझे यूज़र नेम से मतलब है, मुझे ये वाला रिकॉर्ड दे दो। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद मैं कहूँगा कि भाई देखो रिज़ल्ट मेरा ये आ गया। अब मैं कहूँगा कि नंबर ऑफ़ रोज़ जो है वो इक्वल टू वन है, और उसी के साथ साथ क्या होना चाहिए कि जो पासवर्ड है वो मैच होना चाहिए, और पासवर्ड का जो हैश है वो मैच होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि जो रोज़ है उनको निकालूंगा। उन वैल्यूज़ को निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा वाइल और मैं लिखूँगा dollar row is equal to my SQL fetch A S S O C. मुझे कोई एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लेनी चाहिए PHP की, लेकिन मैं नहीं कर रहा हूँ। My SQL fetch A S S O C और ये रहा my SQL fetch A S S O C. एक एक कैरेक्टर अगर इसमें कुछ गड़बड़ कर दिया ना आपने तो प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। तो मैं इसी को खोल लेता हूँ और यहाँ पर देखता हूँ कि क्या ये एक्सपेक्ट करता है। और मैं PHP मैनुअल से ही देखना पसंद करता हूँ, but for some reason PHP manual ऊपर नहीं आती है, ठीक है। तो my SQL I underscore fetch S O C use करना है और इसको आपको क्या देना है, माई सीक्वल का रिजल्ट दे देना है। तो यहाँ पर आई लगा लेते हैं और यहाँ पर इसको डॉलर रिजल्ट देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा इसके अंदर कि भाई देखो ऐसा है, अगर dollar row password if password verify, पहला आर्ग्यूमेंट क्या रहता है, पहला आर्ग्यूमेंट रहता है पासवर्ड, जो कि पासवर्ड डाला है यूज़र ने, और दूसरा आर्ग्यूमेंट क्या रहेगा, जो पासवर्ड डेटाबेस में है। अगर देखो भाई ऐसा होता है तब तो मैं कह रहा हूँ कि लॉगिन को ट्रू कर दो, वरना लॉगिन जो हो जाएगा वो फॉल्स तो था ही ऊपर, ठीक है, तो वरना मना कर देगा ये। तो अगर लॉगिन ट्रू है मेरा तब मैं सेशन स्टार्ट करूँगा, ये सारा काम करूँगा, वरना मैं ये सारे काम नहीं करूँगा। तो मैं इसको लॉगिन ट्रू के नीचे डाल देता हूँ और यहाँ पर मैं इसको टैब दबा के थोड़ा फॉर्मेटिंग कर देता हूँ इसकी अच्छे से। और अभी ज़रा देखते हैं कि कुछ गड़बड़ तो नहीं करी हमने, या फिर सब कुछ ठीक है या फिर गड़बड़ कर दी है। सिक्योर के नाम से लॉगिन करूँगा और पासवर्ड था मेरा वन, और यहाँ पर देखो मैं लॉगिन हो चुका हूँ, सिक्योर के नाम से मैं लॉगिन हो चुका हूँ। एक बार ज़रा गलत पासवर्ड डाल के देखता हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं गलत में भी लॉगिन कर रहा है ये। आ, नहीं, गलत में लॉगिन नहीं कर रहा है। तो मैंने यहाँ पर सिक्योर लिखा, सिक्योर, और उसके बाद मैं गलत डाल रहा हूँ पासवर्ड, और ये अभी मुझे लॉगिन नहीं कर रहा है, ठीक है। लेकिन उसी के साथ साथ यहाँ पर मुझे वो देखने को नहीं मिल रहा है जो पहले मुझे देखने को मिल रहा था। उसका क्या रीज़न हो सकता है? मैंने यहाँ पर login is equal to true किया और यहाँ पर मैं कह रहा था कि भाई अगर number of rows equals to one है तब तो ये कर दो, और उसी के साथ साथ वरना क्या करो, वरना इनवैलिड क्रेडेंशियल्स कर दो, ठीक है।
लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो शो एरर है वो मेरा इनवैलिड क्रेडेंशियल्स इस केस में भी हो, इस केस में भी मेरा इनवैलिड क्रेडेंशियल्स हो अगर पासवर्ड मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ भी डाल दूंगा इनवैलिड क्रेडेंशियल, और इस बार यहाँ पर अब गलत पासवर्ड डाल के देखता हूँ और यहाँ पर अब मुझे इनवैलिड क्रेडेंशियल्स दे रहा है। तो सिक्योर का गलत पासवर्ड डाला तब भी इनवैलिड क्रेडेंशियल्स दे रहा है, कुछ ऐसी चीज़ डाली जो कि है ही नहीं तब भी इनवैलिड क्रेडेंशियल्स दे रहा है, सिक्योर वन डाला तब मुझे ये अंदर ले लेगा। ये देखो लॉगिन हो गया मैं। तो ये करने से क्या हुआ कि मेरे डेटाबेस में सिक्योरिटी आ गई है। अब मैं जो अकाउंट्स बनाता हूँ उनके हैश स्टोर हो रहे हैं, उनके पासवर्ड डायरेक्टली स्टोर नहीं हो रहे। तो ये तरीका है रिकमेंडेड वे पासवर्ड्स को स्टोर करने का, ना कि आप डायरेक्टली प्लेन टेक्स्ट में पासवर्ड को स्टोर करें, आप हैश बनाकर स्टोर करें। चलो जी बढ़िया, एक काम मैं यहाँ पर करने जा रहा हूँ अभी, इस टेबल को मैं खाली कर रहा हूँ, यूजर्स वाली टेबल को, डिलीट द टेबल, ठीक है। इनफैक्ट एम्प्टी करूँगा टेबल को, ट्रंकेट करूँगा, डिलीट नहीं करूँगा। और ये करने से क्या होगा कि मैं अब नए अकाउंट्स बनाऊंगा इसमें, और नए अकाउंट्स में क्या होगा कि नए अकाउंट्स में सारी की सारी सिक्योरिटी होगी। तो अगर मैं यहाँ पर हैरी के नाम से एक नया अकाउंट बनाऊँ और पासवर्ड वन टू रख दूँ, साइन अप किया तो देखो यहाँ पर पासवर्ड मैंने वन टू रखा, लेकिन आपको पता नहीं चलेगा पासवर्ड वन टू है इसको देखकर। मान लो पासवर्ड वन टू है तो मुझे पता है, लेकिन मान लो कोई हैकर आता है और वो कोशिश करता है इससे लॉगिन करने की, तो मैं आप लोगों को ये भी दिखा देता हूँ कि हैश से लॉगिन नहीं होता। मैंने हैश पेस्ट किया और ये देखो हैश का हैश होकर कुछ और हो जाएगा और password_verify फेल हो जाएगा। इसलिए आप लोग हैश से लॉगिन नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर वन टू करूँ, लॉगिन करूँ, तो ये लॉगिन हो जाएगा और मैं अपडेट कर लेता हूँ पासवर्ड, ठीक है। सिमिलरली लॉग आउट पे कर देता हूँ और मेरा लॉगिन सिस्टम यहाँ पर रेडी है। एक और अकाउंट के लिए साइन अप कर देता हूँ, उसका नाम मैं रखूँगा रोहन, पासवर्ड भी रोहन, और यहाँ पर देखो अकाउंट बन चुका है रोहन का। और यहाँ पर मैंने क्या किया है, जो पासवर्ड है मेरा वो इस बार अलग है। देखो यहाँ पर ये जो स्ट्रिंग है और ऊपर वाली स्ट्रिंग है वो अलग है, लेकिन इन स्ट्रिंग्स को देखकर ये कोई पता नहीं लगा सकता कि ये जो स्ट्रिंग्स हैं वो, आ, वो इंडिकेट कर रही हैं आपका आ, ये पासवर्ड जो कि मैंने यहाँ पर यूज़ किया रोहन या फिर हैरी के लिए वन या वन टू यूज़ किया, जो भी पासवर्ड है वो इनको देखकर कोई पता नहीं लगा सकता। सो गाइस आई होप कि ये चीज़ क्लियर हो गई होगी, आप लोगों को समझ में आ गया होगा जो कि मैंने बताया आप लोगों को। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने गाइस ये playlist एक्सेस नहीं करी है PHP tutorials की तो उसको ज़रूर एक्सेस कर लेना, क्योंकि इसी में सारी के सारी बातें जो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा PHP की वो होने वाली हैं। कोई भी प्रोजेक्ट अगर हम बनाएंगे तो यहीं पर मैं आपको डाल के दूंगा वो सब, तो इसको ज़रूर से आप लोग जो है एक्सेस कर लें स्टार्टिंग से लेके एंड तक। अगर आप देखेंगे तो अगर आपने लाइफ में कभी वेब डेवलपमेंट, PHP ये सब नहीं करा है, उसके बाद भी आप इसको देखकर बहुत ही आराम से सीख सकते हैं PHP और बैकएंड प्रोग्रामिंग। आई होप कि ये वीडियोस आपको मज़ेदार लग रहे हैं और ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि मैं आपको बता रहा हूँ वो भी समझ में आप लोगों को आ रहे हैं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि उससे प्लेटफॉर्म को पता चलता है कि ये वीडियोस अच्छे हैं और ये वीडियोस आगे पुश होंगे अगर आप लोग लाइक करेंगे इनको, और मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा आप लोगों के लिए इस तरह के वीडियोस लाने के लिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.